जब बजरंग बली का हुआ एक ऐसा चमतकार सतर साल की महिला के पचाए प्राण जिसे देख कर उड़ गए सभी के हूश आप देख रहे हैं हनुमान तर्शन राम भक्त हनुमान जी ने एक बार फिर से ऐसा चमतकार दिखाया जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे इस बार हनुमान जी ने साक्षाद आकर एक बुजर्ग महिला को जीवन दान दिया है ये सची घटना अजमेर के गाउं की बुजर्ग महिला शीला की है बच्पन से ही शीला हनुमान जी की परम भक्त थी उसने बच्पन से लेकर बुड़ापे तक हनुमान जी के कई चमतकार देखे उसने बताया कि उसको सपने में हनुमान जी आकर बताते हैं कि आगे से उसके साथ क्या क्या होने वाला है ऐसा ही कुछ सतर साल की उमर में उसके साथ हुआ कुछ महीनेों की पहले की बात है वो डायबटीज और हार्ट की मरीज है और उसी से ग्रस्त रहती है जिसके वज़े से उसकी तवियत अकसर खराब भी रहती है लेकिन हनुमान ची की करपा इतनी है कि उसके बच्चे और साथ ही उसके घर वाले भी हमेशा सही रहते हैं और उस पर वो यकीन नहीं कर पा रहे थे उनके पती यदि हनुमान जी से कभी किसी भी काम को लेकर अरदास लगाते तो अगले दिन उनका काम संपन हो जाता इन्हीं चमतकारों की बदौलत आज उनका जीवन अच्छे से चल रहा है हनुमान जी की असीम किरपा की वज़से उनके घर में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है दो लड़कों की नौकरी सरकारी है और एक लड़की की शादी हो गई है वो भी ससुराल में अब खुश रहती है हनुमान जी की इतनी किरपा उनके लिए बहुत है वो अपने जीवन में सबसे बड़े चमतकार की अगर बात करे तो उन्हें रात के समय हाट अटेक आया और उनके बच्चे ने जब उन्हें अस्पताल में भरती कराया तब काफी देर तक डॉक्टर की टीम उन्हें बचाने की कोशिश करती रही लेकिन उनके सासे थमसी गई थी उनकी बोड़ी जब उनके परिवार वालों को सौब दी गई तो उनके छोटे बेटे ने कहा कि हनुमान जी हम सब आपके भक्त हैं हमारी मा के साथ आप ऐसा नहीं कर सकते हैं इसके बाद उनके बेटे ने उन्हें हनुमान जी के मंदिर के सामने घर ले जाकर लिटा दिया और हाथ जोड़कर मंदिर के सामने बैठ गए इसके बाद उन इस बार उन्हें कुछ नहीं बताया, किसी मरे हुए इंसान को दुबारा जीवित देखना किसी चमतकार से कम नहीं है, लोगों को तो लगा जैसी कि वो भूत है और सब उनसे दूर भाग रहे थे, फिर अगले दिन हनुमान जी ने उनके सपने में आकर उन्हें कहा, कि उनके जीवन में उन्हें कुछ नहीं होने देखे, यदि तुम्हारा समय नस्दीक होगा, तो मैं खुद तुम्हें बताने आँगा, हनुमान जी के इतने चमतकार को देखकर वो खुद भी हैरान थी और उनका पूरा परिवार भी हैरान था, लेकिन वो खुद को भागशाली मान देखते रहिए, हनुमान दर्शन